आज का यह topic pharmacology action of anti amoebic drugs पर आधारित है, जिसमें हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू के बारे में डिस्कशन करेंगे और उसका आंसर जानेंगे। पहला क्वेश्चन है कि मेट्रोनिडाजोल का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन जिसमें वो पैरासाइट को मारता है, यानी कि एमेबिक इन्फेक्शन को ठीक करता है, वो किस मैकेनिज्म ऑफ एक्शन पे काम करता है? क्या ये प्रोटीन सिंथेसिस पे काम करता है? क्या ये डीएनए स्ट्रक्चर को डिस्टर्ब करके उस पैरासाइट को मार डालता है? क्या ये सेल वॉल को ब्लॉकिंग करके उसे सिंथेसिस करके उस एमीबा को मार डालता है, या फिर आरएनए सिंथेसिस करके ये पैरासाइट को मारता है? तो इसका सही आंसर होगा डीएनए स्ट्रक्चर। मेट्रोनिडाजोल जो है वो डीएनए स्ट्रक्चर को डिस्टर्ब करके पैरासाइट को मारता है और जो इन्फेक्शन हुआ है एमोबिक इन्फेक्शन उसे ठीक करता है। आपका अगला क्वेश्चन ये है कि नीचे दिए गए ऑप्शन के जो ड्रग्स हैं वो कौन सा ड्रग्स है जो कि मेट्रोनिडाजोल के अल्टरनेटिव रूप में इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें वो अमीबा को मारने का काम करता है। और ये जो एंटीबायोटिक है वो नाइट्रोइमिडाजोल एंटीबायोटिक के कैटेगरी में आता है। तो इसका सही आंसर होगा टिनिडाजोल, यानी ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो रहा है, टिनिडाजोल। आपका अगला क्वेश्चन ये है कि जो पैरोमोमाइसिन जो ड्रग्स है, जो एंटी एमेबिक एक्टिविटी शो करती है, ये नीचे दिए गए किस ऑप्शन से उस एमीबा को मारने का काम करती है? क्या ये डीएनए सिंथेसिस पर आधारित है? क्या ये प्रोटीन सिंथेसिस पर आधारित है? क्या ये सेल मेम्ब्रेन को डिस्टर्ब करके उस पैरासाइट की इंटीग्रिटी को ख़त्म करती है? और क्या ये आरएनए सिंथेसिस के द्वारा उस एमीबा एक्टिविटी को ख़त्म करती है और इन्फेक्शन को ठीक करती है? तो जैसा मैंने लेक्चर में बताया था आज के क्लास में कि जो पैरोमोमाइसिन जो एंटीबायोटिक है, जो एंटीबायोटिक के कैटेगरी में आती है, वो होती है एमिनोग्लाइकोसाइड। और एमिनोग्लाइकोसाइड जब मैंने आपको पढ़ाया था उसमें मैंने बताया था कि एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक जो ऐसी एंटीबायोटिक है जो कि प्रोटीन सिंथेसिस के द्वारा बैक्टीरिया को ख़त्म करती है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही हो रहा है, option B is the right answer, inhibition of protein synthesis. आपका अगला क्वेश्चन ये है कि नीचे दिए गया कौन सा एंटी एमेबिक ड्रग्स, यानी जो ड्रग्स का नाम चारों ऑप्शन में दिया है, कौन सा ड्रग्स है जो हमारे इंटेस्टाइनल एमीबियासिस को निकालता है शरीर के बाहर, और इसे शरीर के बाहर निकालने के लिए इसे ल्यूमिनल एजेंट के रूप में देखा जाता है, और साथ ही साथ ये जो पैरासाइट है उसके एनर्जी मेटाबॉलिज्म को असर करता है और उसको मारने का काम करता है। तो ऐसा जो काम करता है वो आयोडोक्यूनिनॉल है। ये एक ऐसा ड्रग है जो हमारे इंटेस्टाइन के अंदर जो खोखली पाइप होती है उसके अंदर मौजूद जो भी पैरासाइट है, चाहे अमीबा हो, उसको वो मार डालता है उसके एनर्जी मेटाबॉलिज्म को डिस्टर्ब करके और उसे फ्लो के ज़रिए बाहर निकाल देता है। यानी इसके लेने के बाद आपको मोशन भी होगा। इसका मतलब ये है कि आपकी बैक्टीरिया मर गई है और वो हमारे इंटेस्टाइनल ट्रैक से बाहर जा रही है। So here option B is the right answer. आपका अगला क्वेश्चन ये है कि अगर एमीबियासिस का ट्रीटमेंट हो रहा है, यानी कि एंटी एमीबिक का ट्रीटमेंट हो रहा है, अमीबा के कारण हमारे जो है पेट में इन्फेक्शन हो गया है और उसमें डाइलॉक्सेनाइड फ्यूरोइट नाम की अगर ड्रग्स दी जाए तो ये किस रूप में इस्तेमाल की जाती है? तो ये की जाती है एसिम्टोमेटिक सिस्ट पैसर के रूप में। इसका अर्थ ये होता है कि इसे फॉलो अप ट्रीटमेंट के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। फॉलो अप ट्रीटमेंट में जैसे कि मेट्रोनिडाजोल मान लीजिए दिया गया, जिसके कारण बैक्टीरिया मर गई। अब वो बच मरे हुए बैक्टीरिया को बाहर निकालने का काम जो है, ये जो ड्रग है जिसका नाम डाइलोक्सेनाइड फ्यूरोएट है, ये करता है ताकि हमारा गट और जो इंटेस्टाइन है पूरी तरह से साफ हो जाए, यानी वॉश आउट हो जाए। So here option B is the right answer.